भक्ति काल का आज दूसरा टॉपिक है, यानी उसी टॉपिक का दूसरा पार्ट। भक्ति काल के अंदर बहुत से संत हुए और इन संतों की विशेषता थी कि इसमें दो परंपराएँ थी, दो मार्ग थे। एक मार्ग ये था जिसके अंदर हम कह सकते हैं कि निर्गुण मार्गी थे और कबीर नानक ये प्रमुख थे उसमें, और दूसरे थे सगुण मार्गी। सगुण मार्गी मूर्ति पूजा में विश्वास करते थे और निर्गुण मार्गी मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते थे। ये दोनों के अंदर बेसिक फर्क था। एक ईश्वर के निराकार स्वरूप को स्वीकार करता था, दूसरा ईश्वर को मूर्ति के रूप में या मंदिर के रूप में यानी उसका साकार रूप स्वीकार करता था। लेकिन दोनों के अंदर विशेष करके किसी प्रकार का मतभेद नहीं था। इस तरह नहीं था कि दोनों विचारधाराएँ आपस में टकराई। और इसी कड़ी में जो संत थे वो थे रविदास, जो ज़्यादातर रैदास के नाम से प्रसिद्ध हैं। रविदास के तीस से अधिक भजन गुरु ग्रंथ साहब के अंदर संकलित किए गए हैं। ये भी अपने समय के महत्वपूर्ण संत थे। ये रामानंद के शिष्य थे तथा निमन जाति के यानी चमार थे। इनका भी जन्म वाराणसी में हुआ था और ज़्यादातर उनका कार्यस्थल भी वहीं पर रहा था। इसे संतों का संत कहा जाता है। ये निर्गुण ब्रह्म के उपासक थे। मीराबाई रैदास की शिष्या थी। लेकिन यहाँ फर्क देखिए, मीराबाई सगुण ईश्वर की उपासक थी, जबकि उसका गुरु है रैदास, वो निर्गुण का था। यहाँ यह समझना होगा हमें कि इनमें इस तरह का कोई विवाद नहीं था कि अगर गुरु सगुण ईश्वर का उपासक है तो उसका शिष्य भी ऐसा ही हो, या निर्गुण ईश्वर का उपासक है तो उसके शिष्य भी निर्गुण ईश्वर के उपासक हों। ये इनमें किसी प्रकार का भेद नहीं था, इनका इसमें कोई विवाद भी नहीं था। रविदास ने रामानंद अपने जो गुरु की परंपरा थी उसी को आगे बढ़ाया। गुरु नानक एक अन्य निर्गुण परंपरा के भक्त थे। इनका जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में तलवंडी नामक स्थान पर हुआ। ये तलवंडी आज पंजाब में है और पंजाब पहले पाकिस्तान का जो भाग है, आज पाकिस्तान में जो पंजाब रह गया उसमें इनका जन्म था। <clears throat> आज सिखों के लिए वह एक धार्मिक स्थल है और समय समय पर भारत पाकिस्तान के बीच में जो समझौता है उसके तहत ये सिख वहाँ पर जाते हैं। तलवंडी को आज ननकाना साहिब के नाम से जाना जाता है और पाकिस्तान सिखों को वहाँ पर आने जाने के लिए वीज़ा देता है, छूट देता है। <clears throat> वे भी निर्गुण ईश्वर के उपासक थे, जाति पाति व आडंबरों में विश्वास नहीं करते थे।
मूर्ति पूजा, तीर्थ यात्रा व अन्य किसी प्रकार के जो आडंबर थे, उनका वो विरोध करते थे। निर्गुण ईश्वर को वो अकाल पुरुष के नाम से जानते थे। और इन्होंने जो परंपरा स्थापित की, वह सिख धर्म ही बन गया एक बाद में, और सिख धर्म के ये पहले गुरु थे। सिख धर्म के ये पहले गुरु थे और इसने गुरु परंपरा को प्रचलित किया था। गुरु नानक के शिष्य का नाम मर्दाना था, जो सारंगी बजाता था, वह गुरु नानक रबाब के साथ संगीत गाया करते थे। गुरु नानक के बारे में कहा जाता है कि वह अपने शिष्य मर्दाना के साथ खूब जगह पर घूमे। यहाँ तक कि उसने मक्का मदीना की भी यात्रा की थी, श्रीलंका भी वो गए थे और अपने जो विचार थे उनका जो प्रचार उन्होंने किया, निर्गुण मार्गी ईश्वर का जो उन्होंने प्रचार किया, उससे कहते हैं उसने अपने समर्थकों का एक इस तरह का माहौल बनाया कि कालांतर में पंजाब के अंदर तो बड़ी संख्या में उसके शिष्य हैं, उन्होंने अपना एक धर्म ही स्थापित कर लिया। गुरु नानक के गीतों व उपदेशों को भी आदि ग्रंथ में संकलित किया गया है। और मूल रूप से तो आदि ग्रंथ के अंदर गुरु नानक के ही जो पद हैं या उपदेश हैं, विचार हैं, उन्हीं को संकलित किया गया। लेकिन फिर भी बहुत से ऐसे संत थे, चाहे वो सूफी हो, चाहे हिंदू धर्म से संबंधित संत हो, उनके भी विचारों को, उपदेशों को जो गुरु नानक से मेल खाते थे, उनको भी आदि ग्रंथ के अंदर संकलित किया गया था। गुरु नानक का निधन करतारपुर में हुआ था। ये एक खत्री परिवार के अंदर जन्मे थे, लेकिन आज इसका यह नहीं कि भाई कौन से जाति के लोग इसको मानते हैं, कौन से जाति के लोग नहीं मानते। इनके विचार हैं वो बड़े सौम्य हुआ करते थे, जबकि कबीर के जो विचार थे या उपदेश थे वो बड़े व्यंग्यात्मक होते थे। इसलिए गुरु नानक और कबीर दोनों में समानता तो ये है कि ये दोनों निर्गुण ईश्वर के उपासक थे, लेकिन दोनों के अंदर एक फ़र्क ये था कि गुरु नानक के विचारों में जो सौम्यता थी उससे कहते हैं कि उच्च जाति के लोग और निम्न जाति के लोग दोनों ने समान रूप से उनको अपनाया। लेकिन कबीर के बारे में ये कहा जाता है कि उन्होंने जो व्यंग्यात्मक टिप्पणी की वह उच्च धर्म को या उच्च वर्ग के लोगों को पसंद नहीं आई, इसे ज़्यादातर निम्न वर्ग के लोग हैं वो ही उनके ज़्यादा शिष्य थे। निर्गुण परंपरा के अंदर चौथे संत हैं वो आते हैं दादू दयाल। दादू दयाल निर्गुण भक्त परंपरा के महत्वपूर्ण संत तो थे ही, लेकिन इनका जो कार्यस्थल था प्रारंभ में वो गुजरात साइड में था। अहमदाबाद में इनका पंद्रह में जन्म हुआ बताते हैं और कुछ विद्वान इसका भी जन्म कबीर की घटना की तरह मानते हैं कि इनका जन्म एक जुलाहा परिवार में हुआ था। वे कबीर के सर्वश्रेष्ठ शिष्यों में से एक थे। राजस्थान में नारायणा, जिसको नारायणा के नाम से जाना जाता है, वहाँ पर इनकी मुख्य गद्दी थी और इस मत को मानने वाले मुख्यतः राजस्थान में ही मिलते हैं। प्रारंभ में कहते हैं कि ये नागौर रहे थे और नागौर रहने के बाद ये जयपुर के पास नारायणा नामक स्थान पर आ गए। यहीं आज उसकी प्रमुख गद्दी है। फिर बाद में तो कहते हैं इनके बहुत से शिष्य हो गए और उनके बाद में इनकी शाखाएँ भी दादू पंथियों की ज़्यादा हो गई। दादू ने मूर्ति पूजा, जाति प्रथा, कर्मकांड आदि का विरोध किया, जैसा कबीर और नानक ने भी किया था। दादू पंथ की पाँच प्रमुख शाखाएँ थी: खालसा, विरक्त, उत्तरोद, खाखी और नागा। इसमें कहते हैं कि उत्तरोद का मतलब तो ये होता था कि जो शिष्य उत्तर की तरफ गए थे और इनके विचारों को फैलाया था, उसको उत्तरोद कहते हैं। नागा ये नंगे रहते हैं, खाकी ये शरीर पर भस्म लगाते हैं। नागा संप्रदाय की स्थापना सुंदरदास जी ने की थी, जो इनके शिष्य थे। इस संप्रदाय के लोग सेना में भर्ती होना पसंद करते थे। इनकी सैनिक टुकड़ी नागा फौज कहलाती थी। राजाओं के समय ये सैन्य में भर्ती होते थे और इनकी एक अलग ही टुकड़ी होती थी। दादू के उपदेश दादू वाणी में संग्रहित हैं, जिनमें लगभग पाँच हजार छंद हैं। दादू गृहस्थ थे तथा मानते थे कि गृहस्थ जीवन आध्यात्मिक उन्नति में बाधा नहीं है, बल्कि उपयुक्त है। दादू के अनुसार बिना गुरु के ईश्वर प्राप्त नहीं हो सकता। ईश्वर प्राप्ति का ज्ञान गुरु से ही मिल सकता है। उन्होंने निफक संप्रदाय, जिसको असंप्रदायिक मार्ग कहा जाता है, का उपदेश दिया। उनका मानना था कि सभी स्त्री पुरुष भाई बहन की भांति है। दादू ने विनम्रता पर अधिक बल दिया। परम ब्रह्म संप्रदाय भी उसके पंथ को कहा जाता है। अकबर के समय दादू को धार्मिक चर्चा के लिए फतेहपुर सीकरी बुलाया गया था। दादू पंथ के सत्संग स्थल अलख दरीबा कहलाते हैं। आमेर के नरेश भगवंत दास भी इससे प्रभावित थे। भगवंत दास अकबर के ही समकालीन थे। संभवतः है अकबर को भी भगवंत दास से ही दादू दयाल के बारे में जानकारी मिली होगी। दादू पंथी शवों को न तो जलाते हैं न दफनाते हैं, परंतु ये परंतु ये माना जाता है कि ये मानते हैं कि शरीर का मरने के बाद भी कुछ उपभोग होना चाहिए, इसलिए वो उसको खुली जगह पर छोड़ देते हैं ताकि उसको पशु पक्षियों के खाने के वो काम आ जाए और उसके बाद में जो अवशेष बचते हैं उसको दफना दिया जाता है।
दादुओं की जो शिष्य परंपरा थी वो भी बड़ी लंबी थी। उनके प्रारंभ में बावन शिष्य बताए जाते हैं, जो बावन स्तंभ के नाम से जाने जाते हैं। बावन स्थानों पर इन शिष्यों ने अपने दादू द्वारे, जो इनके देवरे या इनका मंदिर कहना चाहिए, वो बनाए थे। दादू के मुख्य शिष्यों में सुंदरदास, गरीबदास, बखना जी, रजब जी प्रमुख थे। दादू की मृत्यु के बाद गरीबदास उसकी गद्दी पर बैठे। महत्वपूर्ण जो संत थे वो गरीबदास थे। रजब जयपुर में उसका कार्य क्षेत्र था, सांगानेर में, और कहते हैं कि वो शादी के समय जब जा रहे थे तब ही उनके विचार चेंज हो गए और उसने शादी नहीं करवाई। जीवन भर वो दूल्हे के वेश में ही घूमते हुए उपदेश देते रहे। रजब ने कहा कि ये संसार वेद है, ये सृष्टि कुरान है। दादू के समकालीन संत वीरभान ने सतनामी संप्रदाय की स्थापना की थी। औरंगजेब के समय ये संप्रदाय काफी लोकप्रिय हुआ था। अगला संत है चैतन्य महाप्रभु। चैतन्य महाप्रभु सगुण विचारधारा के उपासक थे। इनका जन्म बंगाल के नदिया जिले में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था और बचपन में इसका नाम निमाई था, लेकिन वास्तविक नाम विशंबर था। बचपन में कहते हैं कि बड़े सुंदर थे ये दिखने में। शिक्षा पूरी करने पर उन्हें विद्यासागर की उपाधि दी गई। चैतन्य ने दो बार विवाह किया, किंतु 24 वर्ष की आयु में ही उसने संन्यास ले लिया। चैतन्य ने बंगाल में गौड़ीय संप्रदाय की स्थापना की, जिसे मध्य गौड़ीय या अचिंत्य भेदाभेद संप्रदाय भी कहते हैं। दार्शनिक सिद्धांत उनके अद्वैतवाद से प्रभावित थे, यानी शंकर के अद्वैतवाद संप्रदाय की शाखा माने जाते हैं। भक्त कवियों में चैतन्य एकमात्र कवि थे जिन्होंने मूर्ति पूजा का विरोध नहीं किया। वे सभी को कृष्ण भक्ति के योग्य मानते थे, किंतु मुसलमानों और निम्न जाति के लोगों को मंदिरों में प्रवेश के योग्य नहीं मानते थे। उनका मानना था कि जो निर्गुण लोग हैं उनको मंदिरों में नहीं जाना चाहिए। चैतन्य ने छह गोस्वामी वृंदावन को तीर्थ स्थल के रूप में स्थापित करने के लिए भेजे और फिर बाद में वृंदावन उनका कार्यस्थल भी रहा। चैतन्य ने वृंदावन में कृष्ण भक्ति संप्रदाय को स्थापित किया। राधा कृष्ण की उपासना शुरू कर वृंदावन के गौरव को पुनः स्थापित करने का कार्य भी किया।
उसके अनुयायी यानी चैतन्य व उनके उन्हें कृष्ण या विष्णु को, कृष्ण को विष्णु का अवतार मानते हैं और कुछ कहते हैं कि चैतन्य महाप्रभु भी कृष्ण के अवतार थे। उसको गौरांग महाप्रभु के नाम से चैतन्य की पूजा करते हैं। उड़ीसा के राजा प्रताप रुद्र गजपति उनके शिष्य थे। चैतन्य पुरी में रहते थे, वह पुरी में ही उनका निधन हुआ था। चैतन्य ने भक्ति में कीर्तन की प्रथा को प्रसिद्ध किया था। वो जो भक्ति करते थे, पूजा करते थे, उसमें कीर्तन को महत्व स्थान देते थे। हरिदास उनके शिष्य थे। निम्न जाति व मुस्लिम समुदाय के लोग भी उनके शिष्य थे। चैतन्य सामाजिक सुधारक नहीं थे। उनके उपदेशों में समाज सुधार व सामाजिक बुराइयों पर <clears throat> ध्यान नहीं दिया गया, बल्कि वो तो एक भक्त ही थे, बल्कि उसने समाज सुधार पर इतना ज़्यादा जोर नहीं दिया। तो ये थे चैतन्य महाप्रभु। तो इनमें प्रमुख जो भक्ति संत हैं, जिनमें कुछ की चर्चा हमने कल की और कुछ की आज की, लेकिन फिर भी बहुत से ऐसे संत और हैं उनके अगले अध्याय में अध्ययन किया जाएगा।